नमो रियंताणम नमो सिध्धाणम नमो अयरियाणम नमो वजायणम नमो ये सब्बसाहूनम एश्वो पंजनमो कारो सब पाप अप्पनाशनो मंगलाणम चा सब्वे जिम्डम अमवय मंगलम विश्वो बगार के बोता तेद्धकृत कर्मनीर मेते शुरासुरन रैपुज्यो वासु पुज्यबुना तुवा अंगुठे अम्रुत वशे लब्दीतना बंडार गुरुगाउतम समरिये वांचित फले दातार प्रणाम दरेक पुनिश्यारियो सुक्साता माँ छो आपड़े सवारना रै प्रतिकर्मन माँ आवतु एक सुन्दर्म जानू जब्बर जस सुत्र बरेशर सुत्र ए बरेशर ने सज्जाय पर चाली रहा छिये अने एनी अंदर आजे आपड़े जयम्नी वाद करवानी छे ए अढ़ारमा नम्मरमा सरी करकंडू चरीत्र आजे आपड़े करकंडू चरीत्र नी वाद करिशू आ महा पुरुष बएउँ जब्बर जस्त थे आजे जेवनमा पुन्यन उदै शुकरी शके छे पापनों उदै शुकरी शके छे एना दर्व दवारा केवी भरतीने ओट जीवन में आवे छे आ महापुरुष्णा प्रशंग द्वारा आपने समझी शक्षू। जिया अंगर वासुपुज्यस्वामी परमात्माना पांच पांच कल्यान को थयाच। एवा चमपापुरी नगरीनी आवाच। एवा चमपापुरी नगरीमा दधी वाहन नामना राजा छे अने अमनी पदमावती नामनी राणीच। पदमावती राणी कोण ख्याल आवे छे ने? चेडा राजानी दिकरी। एटले के बगवान मावीर स्वामी परमात्माना मामा चेडा राजा अने चेडा राजा ने दिकरी एटले आवा पदमावती। अने पदमावती राणी एया ददिवाहन राजाना पत्नीच राणीच एमना द्वारा करीने एमने एक घर्भ पदमावती राणीने रेच आ पदमावती राणीनु जीवन बाउज धर्ममाईच ददिवाहन राजा पण धर्मने पामेला छे अक्षी प्रजानु सुन्दर अंशालन चाली रएऊँ छे पण समय जता जता पदमावती राणी ए घर्ब वती बनेछे गर्बने धारण करेंछे अन्य ए गर्बने जारे धारण करेंछे त्यारे अमने जत जातना दोहलावव केता इच्छाओ जात जतनी इच्छाओ उत्पनत फाइच। कई वी ते राजा ने कऊ, क्यों आथिनी अंबाडी उपर बेसू, मारी उपर चामर धरन थाई, छत्र धरन थाई, तमें मारी उपर आम छत्र धरन करीने बेठा होई, आभी वदी इच्छावों थाई छे, पण ए राजा ने केता न थी, अने हमेशा गर्ब वती स्त्री, जारे गर्बने धारण करे होई, ते वक्ते हमने जे दोहलावो उत्पन थाई, ते पुरा न करवामा आवे, तो ए स्त्री धीमे धीमे दुबरी था, सुकाती जाई, शरीर एटलू बदू सुकाई, अने एम कता जो दोहलावो उत्पन न परनार स्त्री नू मृत्यू थाई शकेश, अने अतो एकदम दुबरा थाई गया पद्मावती राणी, एक वार दधी वाहन राजा पुछे छे कि के माटला बदा दुबरा थाओ छो तमे, अने तमे तो गर्बने धारण करे हो छे, तमारू सरीर तो ओल्लेडी वधारे बन को थाई ज़, पड़ बोलो तो सही, मने वो दोहलो उच्पन थयो ज़, के तमे ने हूँ आथी ने अंबाडी उपर बेशी, अने हूँ आगर बेठी होई, मारी उपर तमे चत्रधारण करी होई, राज दर्बार नी अंदर आपड़े निकरी, तो राजा के माशू आन्दो पर राजा अने राणी बेशेचे, अगर राणी बेशेचे, राणी ने गरबदारण करेलोचे, राजा ये राणी ने चत्रधारण करीचे, सेवक बनीने, अने आरी ते हाथी उपर बेशी, राद दर्बार ना मार्गो माथी निकरेचे, पन निकरता निकरता राणी केचे जी थोड़ाक आगर जोँच अने एम करता थोड़ाक आगर थोड़ाक आगर जाईच एमा हाथी गांडो बनेच अन ए आथी गांडो बनेलो हाथी भागवा लागेच ये टली बधी आथी नी स्पीड वधारी देचे आथी भागवा नी राजा ने राणी ने डर लागेच र राजा राणी ने केचे वू आथी ने रुकवा किटली कोशिश करूचुू। सहज निते रुकाई जवो जोईये। पण आथी तो रुकतो जनती। बागी जाईये। जेन जे वरुकवा माटे कोशिश करूचुू। वधारे स्पीड थी भागे चे। अवे राजा के आपणे जीव बचावोच। अने जीव बचावा माटे आगर कोई व्रुक्ष होई ए व्रुक्ष नी मोटी डारी आवे आपणे बन्नी जणा आ डारी ने पकडी लईये। नहीं तर आथी तो रुकवानों न थी। गांडों थयोज। अने ए डारी ने पकडी अने आपणे आपणे जीव बचावी लईये। राणी के ओके राजा पण के आदी ते नकी कर्यू। अने एम करता करता वच्चमा एक मोट्टों गुरुक्ष आवियू। मोट्टी एनी डारी आलोको आथी उपर बेठाता सहज रुपे आम डारी ने पकडी शके एरीते थयो। पड़ तियां आंगर राजा तो डारी ने पकडवामा सफर फई गया। पड़ राणी ए गरबने धारण करे यो तो कोशिश पूरी करे चे। पड़ राणी डारी पकडी शक्ता नथी। राणी हाथी ने आथी उपर अजबेसी रेचे। अने राजा तो आम डारी पकडिया आम आम दूर दूर जुवे छे आथी तो भागे जाई छें आथी उपर राणी पड़ बैठेला चे अने राणी पर थायू अवेसु करूँ ववेश्रू करू एम करता राणी ने राजा राजा ने राणी देखाता पन बन थाई गया एटलो बदो आथी दूर भागी गयो जंगल मा आवी गयो एटलू डैंजर जंगल छे जोईने डर लागी कईते जीव बचाव सू पण एवाक माँ दूर एक तराव देखाई चे हाथी ने तरस लागी छे माटे हाथी ए तराव माँ पानी पीवा माटे करी अने उभोरे चे अने जेवो हाथी पाणी पीवा त्या उभोरे चे इटले तरत ज्राणी आथी उपर थी शिदाच आम एक शांती थी धिमे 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 उत्री जाई जाई अने आथी थी बची जाई जाई अने तो चालयो गयो है नीरी थी चारे बाजु राणी जंगल मा नचर राके जे आ जंगल मा जंगली पशुओ एकदम डेंजरे वाबधा वुरुक्षो पक्षियो अब दूच देखाई जे लिए दूर-दूर कोई मानस देखातू नचर राणी के कर शुशू कहीदी ते मारो जीव बचावीश मारा सरीर मा पड़ जीव छे येने पड़ कहीदे बचावीश और एम करता-करता राजा राजा एक विजा भूम मारे चे पड़े तो छुटा पड़ी गया चे दूर- चलता जंगल मा दूर एक आस्रम देखाई छे एक जुंपडा जेव हो आस्रम ज्यांगर देखाई छे राणी ने थोड़ी गळास तहाई छे आवा जंगल मा pakai पन अँवा ना नकडू ददीवहन राजा अने उन्चमपापुरी नगरी नीचु आराणी चु आरी ते इया गरावी पोची चु शन्या सीकेचे आप जराई चिन्ता नगर। तमे तो चेडा राजा ना दिकरी चो ददीवन राजा ना पत्नी चो अमारी फरच दाई जे तमने तमारा नगर माँ पोचाडवाली अने एना माटे अमे सन्याशियो जे बद्दो वेवारा छोड़ी दिदो जे पड़ जोवो अब द्दा वुर्क्षोना फल फुरूट जाओ अने तमने अहिया थी बाजुमा नजीक मार एक नगर छे अने ए नगर नी अंदर तमने पोचाड़ी दईए त्यानो राजा तमने चंपा पुरी मा दधिवाहन राजा पासे पोचाड़ आ प्रमाने करी अने तिया आस्रम मार बेदिवस रुकाई छे स्वस्त थाई अने ए ब्रभावती राणी तिया थी पचे बाजुना नगर मा जाईजुमा अने नगर माजीयां जाई ए नगर माँ प्रविश्च करे तिया तो एक साद्वीजी बगवन आ राणी ने मले चे राणी ब्रभाप पदमावती राणी पोते पोतानो व्रुत्तांथ आ जी पन तमारे संसार भोगवोच अजी तमने वहीराग्य थतो नती अजी तमने दिक्षाना भाव थता नती जी तमने चंपापुरी मा जवच ददी माहन राजा पासे जवच अजी संसार भोगवोच अधर्मन मल्योचे दर्मनो उप्योग करो धर्मने तो तमने जिवाड आछे तमे जे कईू के आवास्तर नी अंदर उज्यारे जंगल मा एकली थाई त्यारे पन में पंच साद्वीजी भगवंतो ना श्मरणे तमने यहां सुधी पोचाड़े आछे हवे या संसार मा काई न थी अने साद्वीजी भगवंतो नी वातो जानता जानता पदमावती राणी वैराज्य पामेश्य परमन मा विचार करेश्यों मारा शरीर मा मारा पेट मां तो गर्बच अवे जो हुँ आ साद्वीजी बगवन तेने एम कईश के बाई हुँ प्रेगनेट छू अने आरीते हुँ साद्वीजी बगवन ने कईश तो साद्वीजी बगवन तो मने दिख्षाद देई आपे और येटलो बदो पदमावती राणी नो वैराग्य छे ये तरतत साद्वीजी बगवन पदमावती राणी ने दिख्षाद पेच अने पदमावती राणी माथी ये पदमावती साद्वीजी बगवन्त बनेच श्रमनी बगवन्त बनेच पंच महावरत्स्विकार्या सुन्दर स्रेष्ट बक्ती पुर्वक आदर पुर्वक अने रदैना म फोड़ाक मैनों पैसार थाया। अने तियां तो पद्मावती राणी जेजे। एमनू पेट वध्वाँ लागिय। आ पेट वध्वा लागिय। शरीरप्रत्य नी जे बदा अहो बाव ये जोईने शरीरप्रत्य नी बधि वाध जोई। अने साद्वी जी बगवंत ने खबर पड़ी, पद्मावती राणी पड़ केचे हाँ, अपनी बात्साची छे, मैं गर्बने धारण करयो छे, तो पछी तमें दिक्षा लेती वक्ते कईू केम नहीं, जो हूं दिक्षा लेती वक्ते कऊ, तो तमें मने दिक्षा ना आपो, अ अने मने ये वक्ते एतलो वहिराग्य थयो, मारे तरत दिक्षा लेवी चे, साद्वी जी बगवंत केचे काम करो, अवे आ रीते यमना गुरू साद्वी जी बगवंत केचे, गुरूनी केचे तमें काम करो, अवे आ उपास्राइमा पन, तमें एकांत मारो, लोको ने खबर पड़े आरीते तोतो जे जिन जेन शाषन नी इलना थाई लोको न बोलवाना अवर्मावाद बोले माटे आ गुरुणी साद्वीजी भगवन एमने उपास्रहिमा एकांतमा राकेज बदानी वच्चमानी अन एम करता करता पदमावती राणी जे साद्वीजी भगवन छे ज अने दिक्रानो जन्मा आपेज गुरुणी के छे अवे आ दिक्राने राक्षू एना थी संसारवत से एने पालन पोशन करवू पडशे माटे गुरुणी अने पदमावती साद्वीजी भगवन बनने नकी करे छे अने ए नकी कर्या बुजब आने श्मशानमा जई अने आ प्रत्वा जनमेलो ताजो जे पुत्र छे एने मुख्या आवो पदमावती साद्वीजी भगवन एने मुखवा जाई छे वीचार करजो जे बारक ले माता ये नव नव मैना सुधी पेट मा राक्यों होई एना प्रते वात्सल्य केटलू होई? एना प्रत्यनो प्रेम केट पीता करता पण माता ने पोता ना संतान प्रत्ते वात्सल्य घणू बदू होई जे मा प्रशंग आवे तो दिकरा ने कोईक बेन पड़ी ना दिकरा ये मारे होई ने तो ये दिकरा ने लईने पेली बेन पड़ी नी साथे जगडवा चाली जाए अ दिक्रानू वात्सल्य सू करावेच जारे अईया अगर तो वात्सल्य होवा छता पन मा केचे जो दिक्रा प्रत्यनो राग राकिश तो आ सैयम मारे मुखवू पड़ सैयम नथी मुखवू माटे दिक्राने छोडवा तैयार फई गई मा दिक्राने लई श्मशान मा जाई छे अने श्मशान मा जाई ताजो जनमेलो दिक्रो श्मशान मा मुखे छे पन जै शक्ती नती है जी मा मारा दिक्रानू सूत आई छे कोई जंगली जीवो आवी अनेने मारी न नाखे माटे थो वाट टाइम मां एश मशाननू जे काम करतो होई एवो चंडाल आवे छे अनि चंडाल आवी ने जोवे छे तो त्या तो ताजू एक दम हमणानू जन्मेलू बारक त्या अंगरोई छे अनि आ चंडाल आ बारक ने जोवे छे त्या तो चंडाल ने थाई छे मेतो लगन करयान वर्शों थिया चे मारी पत्नी किलाय समई थी पुत्र के चे टहरे हमारा घर मा तो कोई दिख्रो सन्थान जे नहीं और अ सन्थान मने आपू आप मलीगीय चाह तो इश्वरे आप Hai चंडाल तो खोश खोश थाई जे अने जिये लिते चंडाल आ पुत्र ने ले छे दूर उबारहेला पेला पदमावती साद्वीजी बगवन जोवे छे एमने पड़ थाई जे के खरेखर जरुरियात वारी व्यक्ती ने आ पुत्र मल्यो हो यह उलागे छे इतला हो बावती य अने लिए ले ने ए चंडाल और गरते शाध्वीजी बगवन तो त्याहेला पुत्र ने ले पुत्र ने श्वरूपवाद केम के राजाने राणी नो दिकरो छे ने अमने उचेर करे चे परन्तु आ दिकरो जी नानो मोटो थाई रयो छे रमवा माटे जाय बदानी शाथे रमे पन एक बीमारी एना सरीर मां के एने चेने सरीर उपर खाज बव आवे इतली एने खणज खणज इतली करें इतली बदी सरीर उपर आवे ने आखो दीवस खंखण करें मित्रों पासे जाएं तो मित्रों ने पण के यह मैंने खण तो मने यह खण आप तो लोकोए एनू नाम करकंडू पाड़ी दितू मता पिता पड़े ने करकंडू थीज बुलाव अने आ करकंडू मोटो थाई रयोज छो वरस नो थायो करकंडू तिया अगर तो करकंडू हजी आरीते बधाने प्रियव ने लोज पड़ विचार कर जो कर्मनी विचित्रता जे करकंडू राजानो दिकरो राजाना गर्मा जन्मेव होत तो ए राजा राणियनो केवो जन्ममोच सव करोत ए राजानो दिकरो आजे क्या मोटो थाई दियो छे चंडाल चंडाल ना गर्मा कवचुवा पापने पुन्य सुकरी रयाज। आराणी एक दिवस क्या हता राजानेतियां, एक दिवस जंगलमा, एक दिवस रमणी बगवन, केवी कर्मनी विचित्रताओ ज। कर्म कई विक्तीने घडीकवारमा क्या थी, क्या मुकी दे, जो पुन्य अपने फ्यवर करे, तो पुन्य घडीकवारमा क्याना क्या पहचाड़ी देज? आमने पुन्य फ्यवर नती करतु, माटे करकंडूने चंडालना घरमा जव पड़िएुज। चंडाल ना घरमा मोटा थाई चो आठ वरस ना करकंडू थया चे जीतों तिया अगर पीतानी साथे श्मशान माजाई श्मशान ना बदा कामों करे पीतानी साथे राजानों दिकरो एक वकत रस्ता माथी पशार थता थता एक खेतर माथी पशार थता था त्या बेमुनी बगवन तो भदारे आ बेमुनी बगवन तो परश पर वात करता था के पेल्लू जे खेतर माजे वास चे नवास यनो बांबू आ वास नो जे बांबू छे ए बांबू जे ले एने जे च બેमुणी भगवन्तों आवी वाद करता था, आ वाद, आ करकंडु साम्बरे चे, बाजुमा एक ब्राम्मन जो, एक ब्राम्मने साम्बरे चे. प्रिसी तोच ब्राम्मन भगयो, अने पेलो मासुनों टुकडों लिवा माड़े. आ बाजू करकंडू पन भागेज। करकंडू ने तो छे ने, राजा ने आ ने तिनी बधामा तो कोई मतलब नतो, पड़ गुरुना वचनो छे आ वास्नो टुकडो लेवा थी। तो ए रिते वास्नो टुकडो लेवा जाईज। अंनि बञ्ने जन ब्रहामन के हूँँ लोग, करकंडू के हूँँ लोग, फेलो ब्रहामन के हूँशू बंने जन जगडा थाईज। ए बण्ने जन जगडा थी, राजा पासे बन्ने जन。」 पोता नी फरयाद लहिने जाईज। राजा बन्नेनी फरियाज साम्वरी राजा ने असु आवे ज़े, क्या कई चंडाल राजा थवा नोच, अब ब्रामन थवा नोच, एना करता है काम करने बाई, ब्रामन ने तू तो मोटी उमर नोच, आ करकंडू न केच, तू राजा थाई ने, अले ले वास्टो टुकड़ तो लईले, पड़ तू राजा थाई ने, त्यारे आव रामन ने तू एक क्याम आपजे, ब्रामन प्राजन थे。 करकंडू प्रशन थे न थे, बन्ने ना जगडा पूरा थे या, पढ़ आ ब्रामने करकंडू ने डाढमा राख्यो जे, तू कुड़ो केम करकंडू लई ग अने आ ब्रामन नो विजार करकंडू ने खबर पड़ी। मृत्युपा में तो हाथी नी अंबाडी उपर कोईकने बैसाडवानो अने आती ने त्या अगर पेलो कलश आपवानो एक कलश हाथी जैनी उपर ढोरे ये राजा बनी जाए आउ बदू तिया नगरमा डिसाइड थायू छे कंचनपूर नगरमा जैने आकर कंडू जी कि जीत सर त्या आगर कंचन पूर नगरमा लावी येनों राज्या पिशेख करे छे तमारा अनुद जी चंडालना घरमा तो आज ये कोड बनिया कर कंडू राजा बनी गया अन्य पुन्य फेवर करेने तमारा मनमा सो सवालो जथ से के राजा तो बनी गया पड़ घडी कवार माय घुडाव पर चड़ी ने बेसी जाए राजनिती चलावता आवडे सस्त्रों यह मने चलावता आवडे शिकार करता बद्दू क्या पुन्य तमने फेवर करे त्यारे बद्दूज तमारा फेवर मात था। अनि एम करता ब्राह्मन आवेज अवे गाम लेवा माते। जेने पहलू जेए वास्नो टुकड़ वक्ते कि दू तू ने राजा आये कई दू के तने करकंडू राजा मल से तो तने गाम आपसे। तो ब्राह्मन के गाम आप हो मने। करकंडू सु करे चे तू मारी पासे नहीं। तू चंपापुरी रगरी मा जा। दधी वाहन राजा ने के जे एतने गाम आपसे। अने पेलो जे करकंडू छे ने एक करकंडू काई राजा नाती ये तो एमनें बनी गयो छे। ये कही राजानों दिक्रों चे ने पताना कला का उशल ये थी शक्ती थी जित्यों नथी। मारे नथी आ पुझागा। ये तले जियारे आ समाचारलाई ने ब्राह्मन आवे छे। ये तले करकंडू तो सिदोज आ दधी वाहन राजा साथे युद्ध करवा तहिया थाईच। आकको लश्कर विएरे सजी अने जाई छे दधी वाहन पासे राजा पासे युद्ध करवा माटे। अबे विचार जो आ कोण छे दधी वाहन राजा ने करकंडू कोण छे बन्नी राजा जे आ कंचनपुर्णो राजा जे अपने करकंडू ए कंचनपुर्णो अने आ जे जे ने दधी वाहन राजा चंपा पुरीना राजा जे पड़ हकीकत माँ बन्नी बाप दिकरा जे बन् कंडु ने केछे जो तने तने ज्यारे वो छोड़ी नावी चुने आरीते तने वो छोड़ी नावी चुने अक्को वृत्तांत केछे अने त्यारे में कितला गराज जिन्नों तारी पासे छोड़े आता अने ये तारा आतमा जे विंटी विगेरे चे वद्दू तु जो येना चिन्ना उपरती करकंडू ने खबर पड़ी ची हाँ उतो राजानो दिकरो छू अने जनी साथे युद्ध करवा जाओ छू ए बिजु कुईनी मारा पीता छे अने पदमावती साद्वीजी बगवंत के छे तमें बन्ने राजावो इटला बलवान छो जो तमें युद्ध कर शो लाखो करोडो जिवनू कच्चर घान थाई जासे अटला बदानों सहार बन्ने सगा बाप दिकरो अने तियां अगर करकंडू बोध पामे छे आ बाजू करकंडू अने आ बाजू ददिवान राजा ने पन खबर पड़े चे आज ये छे दिकरो ये कोई नहीं पड़ प अगरस देख करणा ये संपूर्ण युद्ध नी तै़्यारी करी लिदी चे सामसामा आवी गया चे बद्दू युद्ध ने रुक Grandma ये युद्ध ने बंद करी मने सामसामा जाई चे तिया तर्कंडू तो पिताना चरण मा पड़ी माफी मांगे ददीवाहन राजा के छे आवो शंसार केवू बदू न थवानू जीवनमा थाई गयू न जोईए ददीवाहन राजा पोतानू राज्य करकंडू ने आपी पोते दिक्षाले छे आब आजू करकंडू हवे तो मुट्टो अखो आ ददीवा जे चंपापुरी न बद्हा बनी गयों और आणि एणी पासे एकला बधा गोकूरोँ रह साथे मुट्टी एक सांड ज्य करकंडू ने पासे एमाने इंतला बद्हा गोकूरोँ चे एना थी बहु मुट्टो स्रिमन्त आ करकंडू राजा बनेलो चे अनि एटली बलवान शांड चे मुट्टा मुट्टा जे गाय भेस विगेने मुट्टा मुट्टा बलवान होई एवा सांडों ने पन एहरावी दे एवु आ पशू जे सांड चे अनि ए सांड हवे मुद्ध थैली आ सांड मृत्यू पामी जेनी उपर करकंडू ने अनहद प्रेम हतों अनहद प्रेम आ मृत्यू पामी हुँ शू करीश एना वीना सू करीश अने एटलो रडे छे एम करता करता करकंडू ने वो तानो पुर्वभव याद आवे छे पुर्वभवमा में किटली शाधना करीशे किटलू पुण्य करीशे ए पुण्यना प्रतापे हुँ आ थयो छू जे सांड उपर मने अती प्रेम हतों जेना थी मारा गोकूर आते किटलो बदो वैबाव अतो आवो बलबान शांड अनेक बरद विगेरेने पान भरावी दे एवो शांड आजे अचानक मृत्यू पामेओ तो पछी मारा आईश्यनो भरोसो सूझे उपड़ारी ते एक दिवस चालेओ जैशे आवो विचार करता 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 कर कंडूने वैराग्य थाईचे वो ते पोतानी जाते स्वयम बोध पामेचे स्वयम बोध पामी तियां आगर पोते एमने केवल न्याननी प्राप्ती थाईचे जैने जैन शाषन मा आ कर कंडूने केवली मा पन बोध पामेला पन कया बोध पामेला गिदाचे प्रत्तेक बुद्ध किदाचे आपणे तिर्थंकर भगवन्तो श्वयम बुद्ध ज़ एपोतानी मेरे बोध पामेला छे माटे तिर्थंकर भगवन्तो ने श्वयम बुद्ध केवाईचे तमेने हुँ आपणे गुरु भगवन्तो द्वारा बोध पामिये छिए धर्म पामिये छिए समझन लईएचे आपणे बद्ध बुद्ध बोधीत केवाईचे पड़ शास्त्र मा नव तत्व जेवा ग्रंथ मा प्रत्यक बुद्ध मा एक एक्जामपल आवेचे अब आ खोईकंज बहुँ ओछा एक्जामपल होँचे अनू एक्जामपल मा ती जनू नामावेचे या कर कंडू प्रत्यक बुद्ध प्रत्यक बुद्ध येटले बोतानी मेरे बोध पामे पण एमने बोध पामवामा कोईक नूँ कोईक निमित मले श्वयम बुद्ध पोतानी मेरे बोध पामे चे पण एमने कोई निमित नती मलतू प्रत्यक बुद्ध पोतानी मेरे बोध पामे पणा जे सांड विगेरेनो जे प्रशंग बन्यों ने बस आवू निमित मले, आमने निमित मल्यू, पोतानी मेरे बोध पाम्या, स्वर्गमाथी देवो आविया, देवो ए एमने वेश आप्यो, चारीत्र नो वेश, चारीत्र नो वेश लिदो, रजोहरण लिदू, सुन्दर मा सुन्दर चारीत्र, अने साथे केवल्न्यान पामी आठे कर्मनोक्षाई करी अने करकंडू ए मोक्षे गया जैन शाषन मां केवा केवा महापुरुषो छे पुन्य सू करे छे पुन्य राजाना दिकराने चंडाला घरमा मुके छे वड़ी पुन्य फेवर करे तो फड़ी पाचा ए राजा पड़ बनावे छे जीवन मां थर्मज जरूरीज पुन्य नी प्राप्ती पन धर्मतीच थसे तमेने हुँ बद्धा सारा मां सारो धर्म आरादता थाईए और एनी साथे छेले आजनो एक प्रश्न और प्रश्न मां आपणे प्रश्न एक करीशू प्रत्यक बुद्ध एट लेशू आजनो सवाल प्रत्यक बुद्ध एट लेशू अब बद्धा सुन्दर्वजाना जवाबो कोमेंट बोक्स विगेरेमा आपीर्या छो बहुसरस अपनी सर्वेनी खोब्खो बनुमद्ना जिनेश्वार बगबन्तिनी आगनाविरूत काईपण बोलाई वोई तो मनवच्चन काये करी मिच्छामेदोकडं प्रणा सत्ता मारेजू